My recipes channel पे आप सभी का बहुत स्वागत है। तो आज की रेसिपी है palak paneer के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज बारीक कटे हुए और ये कुछ स्लाइसेस paneer के, इन्हें कम ज़्यादा हम ले सकते हैं। और एक बड़ा टमाटर यहाँ चॉप करके मैंने चॉपर में ले लिया है। और ये पंद्रह सोलह कलियाँ लहसुन की हैं, बारीक काट के लिए है मैंने, थोड़ी मिर्च है जैसा हम तीखा खा सके। और ये रहा 500 ग्राम palak। और ये कुछ मसाले मैंने लिए हैं जो डेली हम इस्तेमाल करते हैं, तो इसका मेज़रमेंट मैं आगे बताऊंगी। तो सबसे पहले इसमें हमें palak को बॉईल करना है। तो palak बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पानी रख दिया था बॉईल होने के लिए, और जब पानी बॉईल होने लग जाए तो ही हमें palak को साफ़ करके धुल उल के इसमें डाल देना है और सिर्फ दो मिनट ही कुक करना है। दो मिनट से ज़्यादा palak को हम नहीं कुक करेंगे और हाई फ्लेम पे ही। तो यहाँ मैंने ले लिया पैन, उसमें डाला है सरसों का तेल, आप घी भी इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़ा मैंने चुटकी भर ज़ीरा डाला है और यहाँ दो लाल मिर्च मैंने बीच से तोड़कर डाल दी हैं। तो इन्हें थोड़ा चला के मैं ऐसे रोस्ट कर रही हूँ जैसा, क्योंकि इसकी सौंधी खुशबू जो है वो बहुत अच्छी लगती है खाने में और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है सब्जी में। इसके बाद हमें ये चॉप किए हुए लहसुन डाल देने हैं। तो लहसुन जैसे ही हम डालेंगे हल्का सा बस एक दो बार हमें ऐसे स्टर करना है, उसके बाद जस्ट ही हमें डाल देना है प्याज को, क्योंकि लहसुन मैंने बारीक काटा है हमने, तो वो साथ में क्या होता है पहले हम प्याज नहीं डालेंगे तो जल जाते हैं, और लहसुन पहले डालने से क्या होता है ना फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ मैंने डाल दिया है प्याज। तो प्याज को थोड़ा सा मैं ट्रांसलूसेंट होने तक ही पकाना है। फिर मिर्च मैंने डाल दी है ऊपर से। तो प्याज जब हाफ कुक हो जाएगी, मीन्स ट्रांसलूसेंट हो जाएगी, तो इसमें हमें डाल देना है ये अदरक डेढ़ inch, जो मैं बताना भूल गई थी। तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने अदरक डाल दिया है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता हमें अदरक को, तो बस थोड़ा सा स्टर कर लें, साथ में बस फ्लेवर ऐड हो जाए इन सभी चीज़ों के साथ में, इतना ही हमें इसे पकाना है अदरक को। तो अब इसी स्टेज पे हम टमाटर डाल देंगे जो हमने चॉप करके रखा था। तो चाहो तो आप टमाटर को ऐसे हाफ चॉप करके, मीन्स ऐसे थोड़ा सा मशी सा हो जाता है ऐसा भी ले सकते हैं, या फिर कट करके भी डाल सकते हैं। तो मुझे ऐसे ज़्यादा अच्छी ग्रेवी लग जाती है इसकी, तो मैं ऐसे बनाती हूँ। तो यहाँ टमाटर को भी हमें अच्छे से कुक कर लेना है और जैसे ही टमाटर पक जाए अच्छे से तो इसमें हम सारे मसाले ऐड करेंगे।
तो अब हम सारे मसाले इसमें ऐड करते जाएँगे। तो यहाँ मैंने डाला आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा बिल्कुल एक चौथाई चम्मच के करीब है हल्दी, जो कि मैंने बस नाम के लिए डाली है, क्योंकि इसमें ग्रीन कलर ही हमें बाद में मिलता है तो मैं ज़्यादा मसाले ऐसे इस्तेमाल नहीं करती कलर के लिए। और ये लास्ट में मैंने एक चम्मच नॉर्मल सब्जी का मसाला डाला है। तो अगर आपको और भी बेस्ट रिजल्ट चाहिए इसके लिए तो आप इसमें शाही paneer का मसाला डाल सकते हो, बहुत ही गज़ब की रेसिपी बनती है फिर। लेकिन मैंने आज इसमें नॉर्मल मसाला ही जो हम डेली यूज़ करते हैं वो मैंने इस्तेमाल किया है। पंद्रह से बीस सेकंड मसालों को पकाना है हमें। तो जब तक प्याज हो रहे थे ना तो मैंने ये पालक को ग्राइंड कर लिया है। तो इसे ग्राइंड करके आपको इस स्टेज पे डाल देना है जब सारे मसाले कुक हो जाएँगे, और अच्छे से इसे मसाले के साथ में मिक्स करके ऐसे चलाते रहना है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे और फिर इसे ऐसे चला चला कर मिक्स कर लेंगे। पालक को थोड़ा सा भूनने के बाद हम इसे ढक के लो फ्लेम पे बिल्कुल पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे, जिससे कि सारे फ्लेवर पालक के साथ सोक हो जाएं। पाँच मिनट के बाद हमें इसे ओपन करके ऐसे देखना है। ये देखिए तो तेल भी अलग हो रहा है ऐसे पालक से, तो अच्छे से ये कुक हो चुका है। तो छः से सात मिनट हमने पकाया है, तो थोड़ा एक दो मिनट हम आगे पीछे कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो अब इसमें मैं paneer ऐड कर दूंगी। तो paneer को हमें इसमें डाल के ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक दो मिनट हम चाहें तो ऐसे ढक के छोड़ सकते हैं, जिससे कि थोड़ा फ्लेवराइज हो जाए ये paneer. Paneer ऐड करने के बाद मैंने यहाँ पे एक जायफल लिया है, बिल्कुल हल्का सा मैंने इसको यहाँ पे ऐसे घिस के इसमें डाला है, जिसे आधी चुटकी से भी कम इसे डाला है, क्योंकि ज़्यादा हो जाने पे बहुत ही टेस्ट बेकार भी हो जाता है। तो जायफल के साथ ही हमें इसके बाद डालना है एक चम्मच कसूरी मेथी, और ये डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे हम इस। ये सब चीज़ों को डालने के बाद हमें paneer को ज़्यादा पकाना नहीं है इसके साथ में, क्योंकि paneer फिर हार्ड होने लग जाते हैं। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया इन सभी चीज़ों को, और फिर एक से डेढ़ मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम करके मैंने ढक के छोड़ दिया था। बस उसके बाद रेडी हो जाता है हमारा palak paneer, और फिर इसे हम चावल के साथ या रोटियों के साथ ऐसे सर्व कर सकते हैं। तो अगर palak paneer बनाने का ये तरीका आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक बार ट्राई कीजिएगा और लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि ऐसे ही वीडियोस और भी आपको मिल सके, नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले जैसे ही मैं अपलोड करूं। And thank you for watching.